आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
शुक्रवार को कोरोना संक्रमित के नौ मामले सामने आए, जिसके बाद आगरा में कोरोना का आंकड़ा सात सौ अट्ठानवे हो गया। वहीं शुक्रवार को ही कोरोना के रिकॉर्ड छियानवे मरीज ठीक हुए, जिनमें चार पत्रकार भी शामिल हैं। इसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या चार सौ पिचासी हो गई है और वर्तमान में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो सौ तिरासी रह गई है, जिनका इलाज किया जा रहा है। आगरा में हुए हैं अब तक सात सौ अट्ठानबे संक्रमित। शुक्रवार को कोरोना संक्रमित के नौ नए मामले सामने आए हैं, जिनके बाद आगरा में कोरोना का आंकड़ा सात सौ अट्ठानवे हो गया। वहीं शुक्रवार को ही कोरोना के रिकॉर्ड छियानवे मरीज भी ठीक हुए हैं, जिनमें चार पत्रकार भी शामिल हैं। इसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या चार सौ पिचासी हो गई है और वर्तमान में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो सौ तिरासी रह गई है, जिनका इलाज किया जा रहा है। शुक्रवार को रिकॉर्ड तोड़ छियानवे लोग किए गए डिस्चार्ज। शुक्रवार को नौ नए पॉजिटिव केस सामने आए, जिससे आगरा जनपद में अब तक संक्रमित मरीजों की संख्या 800 के नजदीक पहुंच गई है। आगरा में जिस रेशियो के साथ में पॉजिटिव केस सामने आ रहे थे, अब उससे कहीं अधिक गति से कोरोना संक्रमण से मुक्त होने वाले लोगों को डिस्चार्ज किया जा रहा है। शुक्रवार को छियानवे लोगों को डिस्चार्ज किया गया, जिससे जनपद में अब तक चार सौ पिचासी लोग संक्रमण को मात देकर अपने घर लौट चुके हैं। अब तक 27 की हो चुकी है मौत। प्रशासनिक आंकड़ों के अनुसार आगरा जनपद में अब तक 27 संक्रमित मरीजों की मौत हो चुकी है, जो यूपी में सर्वाधिक है। जिले में अब दो सौ तिरासी एक्टिव केस हैं। कोरोना संक्रमण मुक्त होने वाले लोगों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है, जिससे जनपद में अब दो सौ तिरासी एक्टिव केस रह गए हैं, जिनका आइसोलेशन वार्ड में इलाज चल रहा है। आगरा में संक्रमित मरीजों की ठीक होने की दर इकसठ फीसदी पहुंच गई है। जनपद में अब तक सात सौ अट्ठानवे पॉजिटिव केस मिले हैं, जिनमें से 27 की मौत हुई है, चार सौ पचासी ठीक हुए हैं। आगरा जिले में संक्रमित मरीजों की ठीक होने की दर इकसठ फीसदी से अधिक है, जो प्रदेश और देश की तुलना में लगभग दोगुनी है। जिले में दस हजार से अधिक लोगों का हो चुका है कोरोना टेस्ट। आगरा जनपद में अब तक दस हजार तीन सौ सतहत्तर लोगों का कोरोना टेस्ट हुआ है, जो समूचे प्रदेश में सर्वाधिक है और समूचे प्रदेश का बीस फीसदी से अधिक भी है। जिले में चौवालीस कंटेनमेंट जोन। आगरा जनपद में चौवालीस हॉटस्पॉट सील कर दिए गए हैं, वहीं सत्रह हॉटस्पॉट क्लोज किए गए हैं। शुक्रवार को एक हॉटस्पॉट और बढ़ गया, वहीं एक हॉटस्पॉट और क्लोज होने से यह संख्या चौवालीस ही रही। Vijay Baghel, Sea News Agra.